ओम शान्ति आज 14 जन्वरी 2023 की बाबा की साकार मुरली हैं मुरली के महवा के हैं मीठे बच्चे अभी तुम्हारी काया बिल्कुल पुरानी हो गई हैं बाब आये हैं तुम्हारी काया कल्प व्रिक्ष समान बनाने तुम आधा कल्प के लिए अमर बनते हो प्रश्न ही इस वंडर्फुल नाटक में कौंसी बाद बहुत ही समझने की हैं उत्तर हैं इस नाटक में जो भी एक्टर्स याने पार्टधारी हैं उनका चित्र केवल एक बार ही देख सकते फिर वही चित्र पांच हजार वर्ष गे बाद देखेंगे 84 शनमों के 84 चित्र बनेंगे और सभी बिन्न बिन्न होंगे कर्म भी किसके साथ मिल नहीं सकते जिसने यो कर्म किये वह फिर पांच हजार वर्ष बाद वही कर्म करेंगे यह बहुत ही समझने की बाते ही, तुम बच्चों की बुद्धी का ताला अभी खुला ही, तुम यह राज सबको समझा सकते हो, गीत ही भोले नाथ से निराला, ओम शान्ति भोला नाथ सदय वर शुबाबा को कहा जाता ही, शंकर को नहीं कहा जाता, वह तो विनाश करता है, और शुबाबा स्थापना करते हैं, यह तो जरूर है, स्थापना स्वर्ग की और विनाश नर्क का करेंगे, तो ग्यान सागर भोला नात शुव को ही कहेंगे अब तुम बच्चे तो अनभवी हो जरूर कल्प पहले भी शुव बाबा आया होगा और अब आया है जरूर उनको आना जरूर है क्योंकि नई मनुष्य स्रिष्टी को रचना है इस ड्रामा के आदी मध्य अंत का राज बताना है इसलिए जरूर यहां आना है सुक्ष्म वतन में तो नहीं बताएंगे सुक्ष्म वतन की भाषा अलग है मूल वतन में तो भाषा है नहीं यहां है टौकी शुव बाबा ही बिगडी को बनाने वाला है जब सृष्टी तमो प्रधान होश आती है तो सबको सद्गती देने वाला भगवान कहते है कि मुझे आना पड़ता है यादगार भी यहां है इस नाटक में जो जो मनुष्य के चित्र है वह एक ही बार देख सकते है ऐसे नहीं कि लक्ष्मे नारेन के चित्र याने चहरे सत्युक के सिवाई कभी भी कहा देख सकते है वह पुनर्जन मलेंगे तो नाम रूप भी न होश आएगा वही लक्ष्मे नारेन का रूप एक बार देखा फिर पांच हजार वर्ष के बाद ही देखेंगे जैसे गांधी का हुबहु चित्र फिर पांच हजार वर्ष के बाद देखेंगे अथाह मनुष्य हैं जो भी मनुष्यों के चित्र अब देखे हैं वह फिर 5000 वर्ष के बाद देखेंगे 84 जन्मूं के लिए 84 चित्र बनेंगे और सभी भिन्न भिन्न होंगे कर्म भी किसके साथ नहीं मिल सकते जिसनी शुकर्म किया वही कर्म 5000 वर्ष के बाद फिर करेंगे यह बहुत समझने की बाते हैं बाबा का भी चित्र है, हम समझते हैं, जरूर पहले पहले स्रिष्टी रचने वह आया होगा तुम्हारी बुद्धी का ताला अब खुला है, तब तुम समझते हो अब फिर ओरों का भी ऐसे ताला खुलना है, निराकार बाप जरूर परमधाम में रहते होंगे जैसे तुम भी सब मेरे साथ रहते हों, पहले जब मैं आता हों तो मेरे साथ ब्रम्ह, विष्ण, शंकर होते हैं मनुष्य स्रिष्टी तो पहले से ही है, फिर वह कैसे पल्टा खाती है, रिपीट कैसे होती है पहले पहले जरूर सुक्ष्म वतन रशना पड़े, फिर स्थूल वतन में आना पड़े, क्योंकि मनुष्य जो देवता थे, वह अब शुद्र बने हैं उनों को फिर ब्राह्मन से देवता बनाना पड़े, तो जो कल्प पहले मेंने दिया था, फिर वही रिपीट करूंगा इस समय बेट राज योग सिखाता हूं, फिर आधा कल्प के बाद बक्ती आरंब होती है बाप खुद बेट समशाते हैं, कि पुरानी स्रिष्टी फिर नई कैसे बनती हैं अन्त से फिर आधी कैसे होती हैं, मनुष्य समझते हैं, परमात्मा आया था, परन्तु कब कैसे आया आधी मध्य अन्त का राज कैसे खोला, यह नहीं शानते बाप कहते हैं, फिर मैं सम्मुख आया हूँ, सभी को सद्गती देने माया रावन ने सभी की किस्मत बिगाड दी हैं, तो बिगडी को बनाने वाला जरूर कोई चाये बाप कहते हैं, पांच हजार वर्ष पहले भी प्रम्ह तन में आया था मनुष्य स्रिष्टी जरूर यहा ही रची हैं, यहा आकर स्रिष्टी को पल्टाएं, काया कल्प व्रिक्ष समान बनाते हैं अब तुम्हारी काया बिल्कुल पुरानी हो गई हैं, इसको फिर ऐसा बनाते हैं, जो आधा कल्प के लिए तुम अमर बन जाते हो भल शरिर बदलते हो, परन्तु खुशी से, जैसे पुराना चोला छोड नया लेते हैं वहा ऐसे नहीं कहेंगे, कि फलाना मर गया, उनको मरना नहीं कहा चाता हैं जैसे तुम्हारा यह जीते यह मरना है, तो तुम मरे थोड़े ही हो तुम तो शुबाबा के बने हो, बाबा कहते हैं, तुम मेरे नूरे रत्न, सिखिलते बच्चे हो शुबाबा भी कहते, तो ब्रह्मा बाबा भी कहते हैं, वह निराकारी बाप यह साकारी बाप अभी तुम कहते हो, बाबा आप भी वही हो ना, हम भी वही हैं, जो फिर आकर मिले हैं बाब कहते हैं, मैं आकर स्वरगस थापन करता हूँ, राजाई तो जरूर चाहिए, इसलिए राजोग सिखाता हूँ पीछे तो तुमको राजाई मिल शायगी, फिर इस ज्ञान की वहा दरकार नहीं रहती फिर यह शासर आदी सब भक्ती में काम आते हैं, पढ़ते रहते हैं जैसे कोई बड़े आदमी हिस्ट्री जोगरफी लिख शाते हैं, वह पीछे पढ़ते रहते हैं अथाह किताब हैं, मनुष्य पढ़ते ही रहते हैं, स्वर्ग में तो कुछ भी नहीं होगा वहा तो भाषा ही एक होगी, तो बाबा कहते हैं, अब मैं आया हूँ, स्रिष्टी को नया बनाने पहले नई थी, अब पुरानी हो गई हैं, मेरे सब पुद्रों को याने बच्चों को माया ने जलाई राक कर दिया ही वह दिखाते हैं सागर के बच्चे, ज्यान सागर तो बरोबर ही, उनके तुम बच्चे हो भल बच्चे तो वास्तों में सभी हैं, परन्तु तुम बच्चे सब प्राक्टिकल में गाये जाते हो तुम्हारे कारण ही बाप आते हैं कहते हैं मैं आया हूँ फिर से तुम बच्चों को सुरुजित करने जो बिलकुल काले पथर बुद्धी हो गए है उनको फिर से आकर पारस बुद्धी बनाता हूँ तुम जानते हो इस ग्यान से हम पारस बुद्धी कैसे बनते हैं। जब तुम पारस बुद्धी बन चाएंगे तब यह दुनिया भी पत्थर पुरी से बदल पारस पुरी बन चाएगी। इसके लिए बाबा पुरुशार्थ कराते रहते हैं। तो बाबा को जरूर मनुष्य स्रिष्टी रचने के लिए यहाँ ही आना पड़ेगाना जिसके तन में आते हैं। उन द्वारा मुख वैंशावली बनाते हैं। तो यह हो गई माता कितनी गुईय बात हैं। है तो यह मेल इनमें बाबा आते हैं। तो यह माता कैसे हुई। इसमें मुझेंगे जरूर। तुम सिद्ध कर बताते हो कि यह मात पिता ब्रह्मा सरस्वती दोनों कल्प व्रिख्ष के नीचे बैठे हैं। राजयोग सीख रहे हैं। तो जरूर उनों का गुरू चैये। ब्रह्मा सरस्वती और बच्चे सभी को राज रिशी कहते हैं। राजय के लिए योग लगाते हैं। बाब आकर राजयोग और ज्ञान सिखाते हैं। जो और कोई भी सिखा न सके। न कोई का राजयोग है। वह तो सिर्फ कहेंगे योग सीखो। हट योग तो अनेक प्रकार के होते हैं, राजोग कोई भी सिखला न सकें, भगवान ने आकर राजोग सिखाया था, कहिते हैं हमको कल्प कल्प फिर आना पड़ता हैं, जबकि मनुष्य स्रिष्टी नई रचनी हैं, प्रलै तो होती नहीं, अगर प्रलै हो शाय तो फिर हम कार क्या आकर करेंगे, बाप समझाते हैं, स्रिष्टी तो पहले से ही हैं, भक्ती भी हैं, भगवान को बुलाते भी हैं, इससे सिद्ध हैं कि भक्त हैं, भगवान को आना ही तब हैं, जब भक्त बहुत दुखी हैं, कल्युक का अन्त हैं, रावन राच्चा खत्म होना हैं, तब ही मुझे आना पड़ता है बोरोबर इस समय सभी दुखी है महाभारे लड़ाई सामने खड़ी है यह पाथशाला है यह एम अबजेक्ट है तुम शानते हो सत्यूग में लक्षमी नारेन का राज्य था फिर सिंगल ताज वालों का राज्य हुआ फिर और और धर्म व्रिद्धी को पाए है फिर राजाई आदी बढ़ाने के लिए युद्ध आदी हुए तुम जानते हो जो पास्ट हो गया वह फिर रिपीट होगा फिर लक्षमी नारेन का राज्य आरंब होगा बाबा वर्ल्ड की हिस्ट्री जोगरफी का राज पूरा समशाते हैं डिटेल में जाने की दरकार नहीं जानते हैं कि हम सुरिय वैंशी है तो जरूर पुनराशनम भी सुरिय वैंशी में ही लेते होंगे नाम रूप तो बदलते होंगे मा बाप भी दूसरे मिलेंगे यह सारा ड्रामा बुद्धी में रखना है बाप कैसे आता है वह भी समझ लिया मनुष्यों की बुद्धी में वही गीता का ग्यान है आगे हमारी बुद्धी में भी वही पुराना गीता का ग्यान था अभी बाब गुय बाते सुनाते हैं, जो सुनते सुनते सारे राज समश गए हैं, मनुष्य भी कहते हैं, आगे आपका ग्यान और था, अब बहुत अच्छा है अब समश गए हैं कि कैसे ग्रहस्त व्यवार में रहें, कमल फूल समान बनना हैं, यह सबका अंतिम शनम हैं, मरना भी सबको हैं, खुद बेहत का बाब कहते हैं, तुम पवित्र बनने की प्रतिग्या करो, तो 21 शनम के लिए स्वर्ग के मालिक बनेंगे यहां तो कोई पदमपती हैं, तो भी दुखी हैं, काया कल्पतरू होती नहीं, तुम इक्किस शनम मरते नहीं बाब कहते हैं, यहां आएंगे भी वही, चु सुर्य वैंशें, चंद्र वैंशें, कामचिता पर बैठ सावरे हो गए हैं, इसलिए राधी कृष्ण, शुरी नारायन सबको सावरा दिखाते हैं, अभी तो सभी सावरे हैं, कामचिता पर बैठने से सावरे हो गए हैं, अब तुमको कामचिता से उतर कर ग्यानचिता पर बैठना हैं, वेश का हतियाला कैंसल कर ग्यान अम्रित का हतियाला बांधना हैं, समझाना ऐसे हैं, जो वह कहें कि तुम तो शुब कार्य कर रहे हों, जब तक कुमार कुमारी हैं, तो उनको मूत पलीती नहीं कहेंगे, बाप कहते हैं, तुमको गंदा कभी नहीं बनना है, आगे चलकर रढेर आएंगे, कहेंगे यह बहुत अच्छा है, ज्यान चिता पर बेटने से तो हम स्वर्ग के मालिक बनेंगे, अक्सर ब्राम्बन ही सगाई कराते हैं, राजाउं के पास सभी ब्राम्बन रहते हैं, उन्हों को राजगुरु कहते हैं, आजकल तो सन्या से भी हतियाला बानते हैं, तुम जब यह ज्यान की बाते सुनाते हो, तो लोग बहुत खुश होते हैं, जट राखी भी बंधवा ले कुछ सहिन तो जरूर करना पड़े। तुम हो गुप्तशु शक्ती सेना। तुम्हारे पास कोई हदियार नहीं। देवियों को बहुत हदियार दिखाते हैं। यह सब है ग्यान की बातें। यहा है ही योगबल की बातें। तुम योगबल से विश्व की बात्शाही लेते हो। बाहुबल से हद की राजाई मिलती है। बेहत की राजाई तो बेहत का मालिक ही देंगे। लडाई की कोई बात नहीं। बाप कहते हैं मैं केसे लडाऊंगा। मैं तो लडाई जगडा मिटाने के लिए आयावू। फिर इनका नाम निशान भी नहीं रहता। तब तो परमात्मा को सब याद करते हैं। कहते हैं मेरी लाज रखो, फिर भी एक में निश्य नहीं तो और और को पकड़ते रहते हैं, कहते हैं हमारे में भी इश्वर हैं, फिर अपने में भी विश्वास नहीं रखते हैं। गुरू करते हैं, जब तुम्हारे में भगवान ही, तु गुरू क्यों करते हो, यहा तो बात ही न्यारी है, बाप कहते हैं, कल्प पहले भी मैं ऐसे ही आया था, जैसे अब आया हो, अब तुम जानते हो, कि रचता बाप कैसे बेट रचना करते हैं, यह भी ड्रामा है, जब तक इस चक्र को नहीं जाना, तब तक कैसे जाने कि आगे क्या होना है, कहते हैं यह कर्मक्षेत्र हैं, हम निराकारी दुनिया से पार्ट बशाने आये हैं, तो तुमको सारे ड्रामा के क्रियेटर, डायरिक्टर का मालुम होना चाहिए, हम सब एक्टर्स तो चान गए हैं, कि यह ड्रामा कैसे बना हुआ हैं, यह स्रिष्टी कैसे वृद्धी को पाती हैं, जबकि अब कल्युक का अन्त हैं, तो जरूर सत्युक स्थापन होना चाहिए, इस चक्र के समझाने बिल्कुल ठीक हैं, जो ब्राम्हन कुल के होंगे, वह स समझाएंगे, फिर भी यह प्रजा पिता ही, तो अपना कुल बढ़ता ही शायका, बढ़ना तो है ही, कल्प पहले मुहाफिक, सब उरुषार्थ करते ही रहते हैं, हम साक्षी होकर देखते हैं, हर एक को अपना मुखडा आइने में देखते रहना हैं, कहा तक हम लायक बने ह सद्यूग में राजधानी लेने की, यह कल्प कल्प की बाजी हैं, जो जितनी सर्विस करेंगे, तुम हो पेहत की रुहानी सोशल वरकर्स, तुम सुप्रिम रूह की मत पर चलते हो, ऐसे अच्छी अच्छी पॉइंस धारन करनी हैं, बाप आकर काल के पंजे से छुडाते ह वहा मृत्यू का नाम नहीं, यह हैं मृत्यू लोग, वह हैं अमर लोग, यहा आदी मध्य अंत दुख हैं, वहा दुख का नाम निशान नहीं, अच्छा, मीठे मीठे सिखिलते बच्चों प्रती, मात पिता बाप ददा का याद प्यार और गुड मॉनिंग, रुहानी चोंटी, सिखिलते रुहानी मात पिता बाप ददा को याद प्यार गुड मॉनिंग और नमस्ते बाबा नमस्ते, धारना के लिए मुख्य सार पहली पॉइंट हीं, हम निराकारी और साकारी दोनों बाप के सिखिलते नूरे रत नहीं, हम शुबाबा के जीतेची वारिस बन हैं, किसी नशे में रहना हैं, दूसरी पॉइंट हैं, योग बल से विश्व की राचाई लेनी हैं, पवित्रता की राखी बांधी हैं, तो सहिन भी करना हैं, पतित कभी नहीं बनना हैं, आज का वरदान हैं, सुख के सागर, बाप की स्वृती द्वारा, दुख की दुनिय में रहते भी सुख स्वरूप भव, सुख के सागर, बाप की स्मृती द्वारा, दुख की दुनिया में रहते भी सुख स्वरूप भव, विश्लेशन हैं, सदा सुख की सागर, बाप की स्मृती में रहो, तो सुख स्वरूप बन जाएंगे, चाहे दुनिया में कितना भी दूख और शांती का प्रभाव हो, लेकिन आप न्यारे और प्यारे हो, सुख के सागर के साथ हो, इसलिए सदा सुखें, सदा सुखों के जूले में जूलने वाले हो, मास्टर सुख के सागर बच्चों को दुख का संकल्प भी नहीं आ सकता, क्योंकि दुख की दुनिया से किनारा कर संगम पर पहुंच गए, सब रसिया तूट गए, तो सुख के सागर में लहराते रहूं, आज का स्लूग नहीं, मन और बुद्धी को एक ही पावर्फुल स्थिती में स्थित करना ही, एकांत वासी बनना ही, अच्छा, ओम शांती